हेलो दोस्तों मेरा नाम सिद्धार्त आप देखरें सिधाइटे तो दोस्तों आज का जो इन्फर्मेटिव वीडियो है वो काफी नेक्स लेवल वाला वीडियो है अगर आपका State Bank of India में अकाउंट होगा और आप योनो जो एप्लिकेशन है वो यूज करते होंगे तो आपके लिए काफी फायदे मांद है योनो एप क्योंकि इसमें बहुत सारी जानकरिया आपको मिल जाती है और बहुत सारे सर्विसेस आप घर बेटे भी ले सकते हो तो एक सर्विस की बात करते है जैसे कि आपने थमनेल में देखा होगा कि पॉब्लिक फ्रोविडन फरंट का जो भी आपका अकाउंट होगा अगर SBI में तो उस अकाउंट का आप स्टेटमेंट जो रहता है इस प्रांसफर किया था तो एक ए रिसिप्ट करके एक आप्शन है योनो एप में तो योनो SBI एप में जो की ए रिसिप्ट में आप देख सकते हो कि किस तारिक को आपने अपना कैश डिपोजिट किया था पीप अकाउंट में जो कि आपको इंक्वाइरी का डाउट रहता है ब तो आपको ए रिसिप्ट एक आप्शन आ जाता है योनो में जो कि आप देख सकते हो कि आपने कब और कभी आपने किस तारिक को आपने चेक या कैश डिपोजिट किया था आपके पीप अकाउंट में तो यह जानकर ही पूरी आप देख सकते हो तो अभी मैं आपको मेरे है तो विडियो पूरा देखो दोस्तों देखें दोस्तों अभी आपको अगर ए रिसिप्ट चाहिए पीप अपकाउंट की तो सिंपली आपको योनो आप लॉग इन करना है आपको योनो का फिर उसके बाद जो यह इंटरफेस है योनो का उसके बाद आपको सर्विस रिक् सर्विस में जाने के बाद आपका पीप जो भी ट्राइचेक्टशन आपको चेक करना वगा तो आपको एतर टैक्समेंट में जाना है जैसे आप टैकस revenue में जाएंगे उसके बात बिदत पेए रिसिप्ट तो यह पर एक ट्लिक करना है सेका ना ओशन पे जैसे यहाप क्लिक करेंगे तो यह select pp account तो मेरा एक account है तो एकी account दिखाई देगा 2113 last में तो उसके बाद आपको क्या करना है जिस तारिक से आपको transaction देखना है उस तारिक से लेके आज के तारिक तक जो भी आपको आप स्टेटमेंट देखना है तो आप देख सकते हो दोस्तों तो मुझे समझे मुझे एक साल का स्टेटमेंट चाहिए तो मैंने फेब में account खोला था 2019 तो मैं समझे दस तारिक को मैंने खोला उसके बाद okay कर देना है और end date याने की आज का date डाल दीजिएगा आज तक का जो भी आपका transaction रहेगा दोस्तों तो यह पर next करेंगे जैसे ही तो यह देखिए select the transaction to view the details यह reference number और आपने कितना cash जमा किया था मैंने देखिए तीन जैन को thousand रुपिस जमा किया था मेरे पीपे के account में फिर उसके बाद 5 December को thousand reference number जेनरेट रहा और more details चाहिए तो यह पर arrow पे क्लिक कर लिए और उसके बाद review the details तो यह पर मेरा नाम आ गया account number आ गया पीपे का transaction date आ ग तो यह पर back करना है तो समझे मुझे और देखना है मेरा PayPal का details तो यह पर देखिए review the details आ गया PayPal print e-receipt का तो यह पर account number नाम, amount तो यह पर remarks में देखिए check deposit किया था मैंने जो कि इस account के लिए तो 4600 का तो ऐसे inquiries आप कर सकते हो घर बेटे बेटे तो download का भी option है दोस्तों तो यह file downloaded to internal storage जो भी आपका file manager का internal storage है उसमें यह एक folder share हो जाएगा तो वह पे आपका e-ppf receipt share हो गया है जो आपका ppf का जो भी आपको receipt चाहिए था transaction receipt वो से हो चुका है दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो like करो share करो और subscribe करो धन्यवाद